नमस्कार मैं सुश्मिता आप देख रहे हैं लाइब नियूज नाओ शुरुवात करते हैं देश दुनिया की बड़ी कबर से जौनपूर के चित्तपूर कगधरपूर निवासी शिपगोबिन पतेल के मन में बचपन से ही एन्वायरमेंट के प्रती जागरूपता थी बचपन से ही युबक सारवजनिक जगह पौधर उपन करने लगा और उम्र के साथ ललक और बढ़ गई मन में आया की साइकल से भारत भ्रमन कर जगह जगह की संस्कृति के बारे में जानकारी ले एवं लोगों को एन्वायरमेंट के बारे में जागरूप कर ज्यादा से ज्यादा पौधा लगाने के लिए लोगों को प्रेरित करें शिप गोबिंद ने बताया कि अब तक यात्रा में 1500 से अधिक पौधों को लगाया है वहीं बताया कि मेरे एंवायरमेंट के प्रति लगाव को देखते हैं। भारत अपना देश जाना चाहता हूँ, सीखना चाहता हूँ, सबजना चाहता हूँ, और दूसरा जो सबसे बड़ा उद्देश है मेरा Mission Green India, Clean India कि यह मैसेज हर लोगों तक पहुंचे और जादे से जादे लोग पेड़ लगाएं और अपने धर्ति के बारे में जाने और फ्रेंडली है, साइकल से मकसद यह है कि जादे स्यादे आप साइकल यूज करो, फिट भी रहोगे, हिल्दी भी रहोगे और पालूसन भी नहीं होगा, और आयल भी बचेगा, और धर्ति भी बचेगी जो साइकल थे पूरे भारत का जो भरमड करना, क्या किसी कंपनी द्वारा किया जा रहा है कि क्या है, कैसे आप कर रहे हैं? हाँ सर, यह मेरा खुद से है, क्योंकि मैंने यह ठाना था कि मुझे पूरे भारत को भूमना है, देखना है, समझना है, और जब हम 31 उलाई से निकले हैं पूरे भारत में, तो जो खर्च है, जो हमारा चीजे है, वो जहां भी हम जाते हैं, वहां के लोग सपोर्ट करते हैं वहां के IMA, जो हैं जो Ев さन हैं, जो भी कुछ सोचल व्रक वरकर्स हैं, जो भी कुछ अच्छा धरती के लिए कुछ समाज के लिए अच्छा कर रहे हैं वह हमारा विलकम करना सपोर्ड करना सहयोग करना और अगर रहने खाने की बात करें तो हम ज्यादेतर मंदीर गुर्दवारे और बाकी बहुत सारे ऐसे प्लेसे होते हैं कभी कोई फिक्स नहीं होता है जैसे अने राजियों में जाते हैं तो लोग कैसे मिलता है कि आप जो अलग राज में आ रहा है इसका सबसे उधारण है कि हम गूगल पे फेसूप पे और इंस्टाग्राम पे अपडेट कर देते हैं उसके माध्यम से लोगों क मिलते हैं तो आगे का कांटेक्ट हमें दे देते हैं बाकि अगर कोई भी परसानी होता है